जय हिंद कमांडो, मैं Yogi Dakhare Y.RAJ DEFENCE CLASSES channel पर आपका हार्दिक अभिनंदन स्वागत करता हूं कमांडोज। और जिन बच्चों ने अभी भी, जैसा कि आपको पता है 10th और 12th के एग्जाम चल रहे हैं, up board के एग्जाम चल रहे हैं, तो बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा सहारा देने के लिए, उनकी हेल्प करने के लिए मैं इस समय कई सीरीज लेके आ चुका हूँ। जैसे कि हिंदी का पेपर आपका सॉलिड पूरा हंड्रेड परसेंट फंसा, एक एक चीज़ मैंने बताई आपको, लेटर लिखा है, सारी चीज़ें जितनी भी हिंदी में बताई वो सारी सारी आई। तो बस ऐसे ही 10th के बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट गणित के कुछ Questions लेके आया हूँ। जितना मुझे समय मिल पाया मैंने Questions यहाँ पर रखे हैं, आपको पैटर्न पता चल जाएगा, ठीक है। और बहुत सारी चीज़ें मैं बता पाऊंगा, एकदम एक वीडियो में नहीं हो सकता, लेकिन कोशिश की गई है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे Questions मिल पाएँ, जिससे बच्चों को थोड़ा सा उत्साह बढ़े, ठीक है। और हर हर महादेव का नाम लेकर के क्लास को शुरुआत करते हैं जल्दी से। और जिन बच्चों ने अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Y.RAJ DEFENCE CLASSES आपका चैनल है, आपका अपना चैनल है, ठीक है, जिस पर बहुत सारी अपडेट्स मिलती हैं 10th से, 12th से और कॉम्पिटिशन से रिलेटेड। वहीं अगर जिन बच्चों ने टेलीग्राम को नहीं ज्वाइन किया, जिनके भाई बहन कॉम्पिटिशन्स की तैयारी करते हैं, वो भी इस पर जुड़ जाएं और जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग मेरे इसका आनंद ले सकें, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। पहला क्वेश्चन है पाँच रूट दो, पाँच रूट दो एक अपरिमेय, पाँच रूट दो एक अपरिमेय, एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है, इसको सिद्ध कीजिए। तो पाँच रूट दो एक अपरिमेय संख्या, इसको सिद्ध करना है तो सीधी सी बात है, कैसे सिद्ध करना है तो आपको पता है पाँच रूट दो एक परिमेय संख्या है। कैसे? पाँच रूट दो बराबर ए बट्टे बी, यानी परिमेय संख्या क्या होती है कमांडो, रेशनल नंबर क्या होती है बच्चों, जो बटे की फॉर्म में लिखी जाती है। अगर मैं, मैं, अगर मैं इस पांच को बी के साथ ले जाऊं तो ये संख्या बन जाएगी, कुल मिला के ये बन जाएगा ए बट्टे फाइव बी, क्या है ए बट्टे फाइव बी किसकी फॉर्म में आ गई, परिमेय संख्या की फॉर्म में आ गई। तो सीधी सी बात है, वैसे तो रूट दो, रूट दो क्या होनी चाहिए, रूट दो आपको बटे में नहीं लिख सकते, अतः ये एक अपरिमेय संख्या है। और ए और बी क्या है यहाँ पे, एक इंटीजर है, तो यदि ए बट्टे पांच भी परिमेय संख्या है तो सीधी सी बात है रूट दो भी एक परिमेय संख्या होगी। लेकिन, लेकिन आपको मैं बता दूं रूट दो एक क्या है, एक अपरिमेय संख्या है जो कि हमें सिद्ध करनी है। ये क्वेश्चन हो गया आपका। वहीं आपको बता दूं अपरिमेय संख्या जो ए बट्टे बी की फॉर्म में नहीं लिखी जा सकती वो अपरिमेय संख्या होती है, वो अपरिमेय संख्या होती है। और जो ए बट्टे बी की फॉर्म में लिख दी जाती है वो कौन सी संख्या होती है, परिमेय संख्या होती है। परिमेय को रेशनल नंबर बोलते हैं और अपरिमेय को इरेशनल नंबर बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर द्विघात समीकरण से है। बहुत सारे क्वेश्चनों का भंडार है, मैं जल्दी ही अब कल, क्योंकि कल का पेपर है, इतनी जल्दी नहीं हो पाया, तो जितने क्वेश्चन मुझ पर हो पाए मैं आपके लेके आया हूँ, बस इनसे ज़्यादा से ज़्यादा फायदा ले लेना। द्विघात समीकरण दे रखा है, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखी है जिसमें दे रखा है two, two x minus one, x plus three minus three x plus three, two x minus one बराबर पाँच, जिसमें x is not equal to minus three और वन बाई टू। इस टाइप के अगर क्वेश्चन आपको दे रखे हैं तो सीधी सी बात है, इनमें इस वाले को क्या मान लिया करो, इनमें से पहले वाले को y मान लिया करो, दूसरा वाला एक बट्टे y अपने आप हो जाएगा। तो लेट कर लिया टू एक्स माइनस वन बट्टे एक्स प्लस थ्री बराबर क्या कर लिया y के, तो सीधी सी बात है अब y अप्लाई कर दो तो टू वाई हो जाएगा और थ्री एक बट्टे वाई हो जाएगा बराबर पाँच। y नीचे एलसीएम ले लेंगे तो वाई एक वाई और टू वाई स्क्वायर हो जाएगा माइनस तीन बराबर क्या हो जाएगा पाँच। नीचे वाई एलसीएम आ जाएगा, इसका कैसे गुणा कर देंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो two y square minus five y minus तीन बराबर ज़ीरो। अब इसके ऐसे गुणाखंड करने हैं कि तीन दूनी छह गुणा करके छह आना चाहिए, जोड़ घटा के पाँच आना चाहिए, तो सिक्स माइनस वन कर लिया यहाँ पे, इसके फैक्टर किए तो वाई बराबर तीन और माइनस एक बट्टे दो निकल के आए। बस जो वाई का मान तुमने जो माना था वहीं पर इस वाई का मान रख दो, यानी टू एक्स माइनस वन बट्टे एक्स प्लस थ्री बराबर क्या मान लेंगे, एक बार तीन रख के देख लेंगे और एक बार माइनस एक बट्टे दो रख के देखेंगे और इस प्रकार से हमारा आंसर आ जाएगा यहाँ पे। जैसे इसको अगर मैं सॉल्व करूं तो इसके नीचे एक मान ले रहा हूं, इसके नीचे एक मान ले रहा हूं, तो टू एक्स माइनस वन बराबर तीन एक्स प्लस नौ हो जाएगा। कुल मिला के तीन x minus two x minus नौ, ठीक है, और माइनस वन यानी माइनस के दस हो जाएंगे इधर, और इधर क्या हो जाएगा एक्स हो जाएगा। एक वैल्यू यहाँ से आ जाएगी। इस तरीके से हम वैल्यू निकाल सकते हैं। यहाँ तक किसी को दिक्कत? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। येलो कलर ले लेते हैं यानी ब्लू ले लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। वहीं देखते हैं एक नाव की शांत जल में चाल 15 किलोमीटर प्रति घंटा दे रखी है। नाव को धारा की दिशा में 30 किलोमीटर जाने में और विपरीत दिशा में आने में उसी स्थान पर कुल तीन घंटे 40 मिनट लगती हैं। तो आप इसको घंटे में तब्दील कर लेंगे, धारा की चाल बतानी है। ऐसे क्वेश्चनों में सबसे पहले ये देखो कि किस किस की चाल दे रखी है। इसमें हल जब हम करेंगे तो हमें शांत जल में नाव की चाल दे रखी है पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा, तो धारा की चाल जिसकी निकालनी है उसको मान लेते हैं एक्स किलोमीटर प्रति घंटा। अनुकूल में हमेशा प्लस करते हैं और विपरीत में हमेशा क्या करते हैं माइनस। तो पंद्रह किलोमीटर घंटा उसकी चाल में धारा के नाव के अनुकूल, धारा की चाल के अनुकूल अगर बहते हैं तो पंद्रह प्लस एक्स किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। उसके विपरीत अगर चलते हैं तो पंद्रह माइनस एक्स किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। और अनुकूल जाने में समय निकालेंगे दूरी बट्टे चाल वाले फॉर्मूले से तीस बट्टे पंद्रह प्लस एक्स, और विपरीत जाने में तीस बट्टे पंद्रह माइनस एक्स। अब वो क्या कह रहा था कि दोनों को टोटल समय कितना लगता है, तीन घंटे चालीस मिनट। तो बस प्रश्नानुसार क्या कर लेंगे, प्रश्नानुसार सबसे पहले हम एक काम करेंगे, पहले घंटे में मिनट को तब्दील कर लेंगे। चालीस मिनट है, साठ का भाग दे देंगे, है ना, तीस मिनट है, तीस मिनट, तीस मिनट है, तीस मिनट है यहाँ पे ये, तो इसका भाग दे देंगे। इस तरीके से इसका नौ बट्टे दो आ जाएगा। कुल समय किसके बराबर था, अनुकूल और विपरीत जाने में समय के बराबर था, टोटल था। इनकी कैलकुलेशन कर लेंगे, नीचे नीचे का लघुत्तम ले लेंगे, तीस कॉमन लेके नौ से काट देंगे। इस तरीके से x बराबर क्या मान आ जाएगा कमांडो, प्लस माइनस फाइव आ जाएगा, प्लस माइनस फाइव आ जाएगा। आप गौर से देख लो, गौर से देख लो अपने आप, है ना। नीचे नीचे का लघुत्तम कैची गुणा कर लेंगे, a plus b a minus b का फॉर्मूला लगा देंगे। ए स्क्वायर माइनस क्या होता है, बी स्क्वायर होता है, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस होता है, एक्स स्क्वायर हो गया, है ना। तीन से तीस दस बार कट गया, दस दस सौ हो गया, सौ बट्टे दो सौ पच्चीस माइनस एक्स स्क्वायर बराबर एक बट्टे दो हो गया। बस क्रॉस मल्टीप्लाई किया, दो सौ बराबर दो सौ पच्चीस माइनस एक्स स्क्वायर हो गया, माइनस का एक्स स्क्वायर इधर लेके आएंगे तो प्लस का एक्स स्क्वायर हो जाएगा बराबर पच्चीस, तो एक्स बराबर प्लस माइनस फाइव हो जाएगा। ये आंसर आ जाएगा आपका करेक्ट। इस टाइप के क्वेश्चनों करने के लिए बस इतना ही ध्यान रखें, अनुकूल में जोड़ते हैं, विपरीत में या प्रतिकूल में घटाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, त्रिभुजों से क्वेश्चन है। दो समरूप त्रिभुजों के परिमाप दे रखे हैं आपको, चालीस सेमी और साठ सेमी दे रखे हैं। क्षेत्रफलों के परिमाप बताओ। आपको मैं बता दूं सीधी सी बात है, परिमाप आपको दे रखी है, क्षेत्रफल का फॉर्मूला ये होता है कि परिमाप का स्क्वायर हो जाता है। तो त्रिभुज पहले का परिमाप और त्रिभुज दूसरे की परिमाप का जो अनुपात है वो हमेशा ए वन बट्टे ए टू के बराबर होता है। ये आपको मान दे रखे हैं, चालीस सेमी और साठ सेमी, ज़ीरो से ज़ीरो काट देंगे और दो दूनी चार और दो तीन छः यानी दो बट्टे तीन रेशियो यहाँ से आ जाएगा। बस त्रिभुज का क्षेत्रफल दूसरे पहले त्रिभुज का क्षेत्रफल बट्टे दूसरे त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालेंगे तो वो परिमाप का स्क्वायर होता है, तो दो बट्टे तीन का स्क्वायर करेंगे तो चार बट्टे नौ, करेक्ट आंसर आ जाएगा। ये ऐसे क्वेश्चन विकल्प में भी आते हैं आपके, ठीक है। टेंथ में आपको पता है ओएमआर सीट लागू हो गई है, तो ओएमआर पर अच्छी तरीके से भरा करें विकल्पों को और उसको पहले टैली कर लिया करें। कुछ क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री के हैं, है ना, बहुत जल्दी एकदम पेपर का लोड पड़ गया, इसलिए मैं ज़्यादा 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 अच्छी वीडियो नहीं बना पाया, लेकिन कोशिश यही करूंगा वो अगले पेपरों में आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा मैं मैटर दूं। वन माइनस टेन स्क्वायर पैंतालीस बट्टे वन प्लस टेन स्क्वायर पैंतालीस का मान बताना है आपको, तो सीधी सी बात है ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए टेन पैंतालीस का मान कितना होता है, टेन पैंतालीस का मान होता है कमांडो एक होता है, तो बस इसका मान रखते जाएंगे यहाँ पे, तो एक माइनस एक जीरो हो जाएगा, जीरो में की संख्या का भाग देते हैं जीरो आ जाता है। अगर उसने ऑप्शन में कॉस नब्बे दिया तो कॉस नब्बे कर देना, अगर जीरो दिया तो जीरो कर देंगे, ठीक है। ऐसे ही साइन बहत्तर प्लस कॉस बहत्तर बट्टे साइन अठारह प्लस कॉस अठारह का मान उसने पूछा है, तो ऐसे केस में किसी एक को बदलते हैं तो आप कॉस को ही बदल देंगे, कॉस को ही बदल देंगे नब्बे माइनस थीटा करके, है ना, कॉस को ही बदल लेंगे हम यहाँ पे, तो कॉस को नब्बे माइनस थीटा कर लेंगे, नब्बे माइनस अठारह कर लेंगे, और ऐसे ही नीचे बदल देंगे कॉस नब्बे माइनस बहत्तर कर लेंगे। ऐसा क्यों करते हैं, एक जैसा करने के लिए, इससे वो एक दूसरे से एक दूसरे से क्या हो जाए, समानुपात में हट जाए, तो एक मान आ जाएगा इसका, एक आंसर आ जाएगा। ट्रिग्नोमेट्री के कुछ सवालों के बाद कुछ तुम्हारे घड़ी से संबंधित क्वेश्चंस भी आते हैं कि घड़ी की मिनट की सुई आर सेंटीमीटर लंबी है, एक मिनट में मिनट की सुई द्वारा त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल बताइए। त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल आपसे पूछा जाता है, तो पहले ये पता करो कि 60 मिनट में कितना कोण घूमेगी, 360 घूमेगी, तो फिर एक मिनट में कितना कोण घूम जाएगी, तो एक मिनट में तीन सौ साठ बट्टे साठ हो जाएगी, कुल मिला के छह डिग्री का कोण घूम जाती है। कोण थीटा का त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल निकालेंगे तो फॉर्मूला होता है थीटा बट्टे तीन सौ साठ गुणा पाई आर स्क्वायर. थीटा की जगह पे क्या रख देंगे, छह रख देंगे, और काट पीट करके पाई स्क्वायर बट्टे क्या आ जाएगा, साठ आ जाएगा। इस टाइप के क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा आपसे पूछे जाते हैं, जल्दबाजी नहीं करनी है कि क्वेश्चन को बहुत अच्छी तरीके से समझना है कमांडोज। इसके बाद इसके बाद कुछ ट्रिग्नोमेट्री क्वेश्चंस आते हैं आपके, बहुत अच्छे क्वेश्चंस आते हैं कि मीनार की चोटी का उन्नयन कोण, उन्नयन कोण कौन सा होता है, जो नीचे से ऊपर की तरफ देखते हैं और ऊपर से नीचे देखते हैं तो वो अवनमन कोण होता है। उन्नयन कोण को एलिवेशन एंगल बोलते हैं और वही डिप्रेशन एंगल ऊपर से नीचे वाले को बोलते हैं, ठीक। तो आपको मीनार के आधार से 40 सेंटीमीटर की दूरी पर एक बिंदु है जो 45 डिग्री पर बना हुआ है, 45 डिग्री पर एक बिंदु स्थित है, मीनार की आपको ऊंचाई बतानी है। तो ऐसे केस में ज्यादा दिमाग मत लगाया करो, सीधे सीधे ट्रिग्नोमेट्री के ऊंचाई दूरी के सवालों को टेन में तोड़ने की कोशिश किया करो। तो बस ऐसे ही हम त्रिभुज मान लेंगे, 40 मीटर की दूरी पर बिंदु सी है जहां से 45 के एंगल पर एक मीनार को हमें देखना है। तो बस समकोण त्रिभुज एबीसी में टेन पैंतालीस बराबर क्या दे रखा है, लंब बट्टे आधार ए बी बट्टे क्या दे रखा है, बी सी दे रखा है। तो बस टेन पैंतालीस का मान बराबर क्या हो जाएगा, एच बट्टे चालीस हो जाएगा। टेन पैंतालीस किसके बराबर होता है, एक के बराबर, तो एक बट्टे एच बट्टे चालीस के क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो एच बराबर कितना आ जाएगा, चालीस मीटर आ जाएगा। एक और क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछा जाता है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। किसी समय स्तंभ की छाया की लंबाई ऊंचाई की हमेशा कितनी गुनी होती है, रूट तीन गुनी है, तो उन्नयन कोण बताइए, तो सूर्य का उन्नयन कोण बताइए। इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है। किसी समय स्तंभ की छाया की लंबाई ऊंचाई की रूट तीन गुनी है, मीनार की ऊंचाई की रूट तीन गुनी है, तो सूर्य का उन्नयन कोण बताओ, सूर्य का उन्नयन कोण बताओ। ऐसे केस में चित्र बना लेंगे तो ऊंचाई की रूट तीन गुनी है उसकी छाया, इसकी छाया यहीं तो पड़ेगी, तो सीधी सी बात है। तो अब इन राइट एंगल ट्रायंगल त्रिभुज एबीसी में सम, ठीक है, समकोण त्रिभुज एबीसी में टेन थीटा वाला फॉर्मूला लगा देंगे, लंब बट्टे आधार कर देंगे, तो टेन थीटा बराबर क्या होगा, एच बट्टे एच रूट तीन, एच से एच कट जाएगा एक बार, तो टेन में एक बट्टे रूट तीन किसका मान होता है, टेन तीस का मान होता है। सिमिलरिटी से थीटा बराबर क्या हो जाएगा, तीस। इस टाइप का क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, आप लोग अच्छे से करना उसको, ठीक है। एक और क्वेश्चन है आपका, मीनार के आधार से, मीनार के आधार से 100 मीटर और 25 सेमी की दूरी पर, की दूरी पर समतल पर दो बिंदुओं ए और बी सीधी रेखा में है, उन्नयन कोण एक दूसरे के कोटिपूरक हैं। कोटिपूरक एंगल क्या होते हैं, जिन दो कोणों का योग कितना हो, जिन दो कोणों का योग कितना हो, 90 हो, उसे कोटिपूरक या अनुपूरक कोण कहते हैं कमांडो। वही मीनार की ऊंचाई बतानी है आपको, तो सीधी सी बात है, आपको सीधी सी बात है, मीनार के आधार से 100 मीटर की दूरी पर और 25 सेंटीमीटर की दूरी पर की दो बिंदु हैं ए और बी, क्या है, ए और बी दो बिंदु हैं, ए और बी दो बिंदु हैं, सीधी रेखा में है, एक दूसरे कोट पूरक कोण बने हुए हैं, थीटा यहाँ बना लिया तो नब्बे माइनस थीटा इधर बना लिया, तो बस टेन थीटा बराबर क्या हो गया, एक बराबर इस वाले एंगल में ले लेंगे, एक दो दूसरी बार में इस वाले एंगल में ले लेंगे, तो टेन थीटा बराबर क्या होगा, एच बट्टे सौ, और दूसरे वाले एंगल में इस वाले त्रिभुज में लेंगे तो टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर एच बट्टे पच्चीस, दोनों का मल्टीप्लाई कर देंगे, क्योंकि आपको पता है टेन थीटा, टेन नब्बे माइनस थीटा किसके बराबर होता है, कॉट थीटा के बराबर होता है, कॉट टेन का उल्टा होता है, कट जाएगा, और थीटा तो कुल मिला के एक बराबर किसके हो जाएगा, एच स्क्वायर बट्टे पच्चीस सौ के हो जाएगा, पच्चीस सौ के हो जाएगा, तो एच स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, पच्चीस सौ हो जाएगा, एच पे से रूट उठाएंगे पच्चीस सौ पे जाएंगे, सीधी सी बात है, एक जीरो से जीरो जीरो हो गया, पच्चीस का कितना होता है, पाँच होता है, तो एच बराबर पच्चीस क्या आ गया, पचास क्या आ गया, पचास मीटर आ जाएगा, पचास मीटर आ जाएगा। इस तरीके से कुछ मैंने क्वेश्चनों की श्रृंखला आप लोगों को दी, टेंथ वाले बच्चों के लिए विशेषकर, उनके लिए थोड़ी लाभकारी सिद्ध होंगी जी, ठीक है। और कोशिश करूंगा ज़्यादा से ज़्यादा कुछ करने की, मैं मैराथन नहीं ला पाया इसके लिए आपसे क्षमा है, लेकिन ये क्वेश्चंस आपको बहुत कुछ देंगे, तो इनको अच्छे से कर लेना, ठीक है। यहाँ तक अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, और मैं जल्दी ही ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए इंग्लिश की पूरी मैराथन क्लास लेके आना वाला हूँ, तो उसका लाभ लेना ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। जय हिंद, जय हिंद, वंदे मातरम। और जिन्होंने थैंक्स फॉर वॉचिंग, जय हिंद, ठीक है, वंदे मातरम। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, देन बेल, बेल आइकन को दबाएं, ठीक है, लाइक करें, कमेंट करें एंड देन शेयर, ठीक है। जय हिंद।